ओम शांति। आज बाबा के 30/11/2021 के साकार अनमोल मधुर महावाक्य हैं, जिनमें बाबा ने मुख्य रूप से चार बातें बताई। अमृत वेला, बाबा का आज्ञाकारी बच्चा बनना, दिव्य गुणों की धारणा करना और साथ साथ रियल्टी रॉयल्टी से बाप के साथ चलना। तो सुनते हैं मीठे बच्चे, सवेरे सवेरे उठ बाप को याद करो तो सतो प्रधान बन जाएंगे। अमृत वेले का समय बहुत अच्छा है। क्वेश्चन है, आज्ञाकारी बच्चों की निशानियां क्या होंगी? <clears throat> आंसर है, आज्ञाकारी बच्चे ऊंचे ते ऊंचे बाप के महावाक्यों को सिर पर रखेंगे। हाँ जी का पाठ पक्का होगा, अर्थात अपने जीवन में धारण करेंगे। उनकी चलन बड़ी रॉयल होगी, वह बड़े धैर्यवत होंगे। उन्हें विश्व के मालिकपन का गुप्त नशा होगा। आज्ञाकारी बच्चे अपने किसी भी कर्म से बाप दादा की इंसल्ट नहीं होने देंगे। इंसल्ट करने वाले अर्थात अवज्ञा करने वाले बच्चे बहुत डिसर्विस करते हैं। आज्ञाकारी बच्चे सदा फॉलो फादर करते, कभी उल्टा काम नहीं करते। गीत के बोल हैं, छोड़ भी दे आकाश सिंहासन, इस धरती पर आ जा रे। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चों ने दो अक्षर सुने। अब बच्चे तो इनका अर्थ समझ ही गए होंगे कि बाप यहाँ हैं, बाप बैठ राइट बात समझाते हैं, क्योंकि हर एक बात मनुष्य जो कहते हैं ज्ञान के बारे व ईश्वर के साथ मिलने के बारे में वो रॉन्ग है। अब गीत के अक्षर सुने, छोड़ भी दे आकाश सिंहासन, इस धरती पर आ जा रे। तो इससे सिद्ध होता है परमात्मा सबके अंदर सर्वव्यापी नहीं है। अगर आता है तो ज़रूर दूसरा कोई स्थान है। आकाश सिंहासन कहते हैं, पर शिव बाबा तो उससे भी ऊंचे से ऊंचे स्थान परमधाम पर रहता है। वहाँ से आकर के बाबा बच्चों को साथ चलने की तैयारी कराता है, मनुष्य से देवता बनाता है। इसलिए बाबा ने कहा बच्चों ने ये अर्थ समझा होगा गीत का। अब गीत के अक्षर सुने, छोड़ भी दे आकाश सिंहासन, लेकिन आकाश सिंहासन क्या है ये कोई को पता ही नहीं। पतित पावन को तो आना ही है। शिव बाबा पतित पावन है, पावन बनाने के लिए बाबा को आना ही है। कोई कहते हैं भगवान है ही नहीं।
कोई कहते हैं सब भगवान ही भगवान हैं, आएगा क्यों? यह तो तुम बच्चों ने जाना है कि बाप आया है, फिर यह गायन आदि सब भक्ति मार्ग का सुनना अच्छा नहीं लगता। पतित पावन आकर अपना परिचय देकर रचना के आदि मध्य अंत का राज समझाते हैं। बाकी दुनिया में ये बातें कुछ समझ नहीं सकते। यहाँ भी कितनी मत के आदमी हैं, हर एक के अपनी अपनी मतें हैं। कहते हैं मनुष्य पवित्र बने, ये हो नहीं सकता। सो ज़रूर जब तक भगवान ना आए तब तक पवित्र कैसे बन सकते? राइट कहते हैं, कौन बना सकता है पवित्र? वास्तव में जब तक पवित्रता का सागर शिव बाबा ना आए, कोई भी आत्मा पवित्र नहीं बन सकते। परमात्मा ही आकर शिक्षा देते हैं और टेम्पटेशन भी देते हैं और साथ साथ पवित्र बनने की शक्ति देते हैं, विकारों को छोड़ने की शक्ति देते हैं सर्वशक्तिमान बाप। इसमें प्राप्ति कितनी भारी है। तुम जानते हो, बाप कहते हैं मेरा बनकर श्रीमत पर नहीं चलेंगे तो सजा खानी पड़ेगी। जैसे बाप सगीर बच्चों के चलन ठीक नहीं देखते तो चमाट मार देते हैं। ये बाप चमाट तो नहीं मारते, सिर्फ समझाते हैं। प्रतिज्ञा ब्लड से भी लिख करके देते हैं, फिर भी हार जाते हैं। मनुष्यों को पता नहीं तो पवित्र बनने से क्या मिलता है। स्वयं मैंने भी देखा, एक भाई था मेरे ही सामने, अपना ब्लड हाथ पे ऐसे ब्लेड मारा, ब्लड निकाला, उसे लिख करके दिया, प्रतिज्ञा की बाबा से, लेकिन आज है नहीं, चले गए। तो ऐसे भी कई बच्चे हैं, माया इतना खा जाती है, इतना माया के वशीभूत हो जाते हैं, जो ब्लड से लिख करके प्रतिज्ञा करके भी भगवान से चले जाते हैं। तो बाबा कहते हैं <clears throat> मनुष्यों को पता नहीं है पवित्र बनने से क्या मिलता है, कितनी भारी प्राप्ति है, इसलिए पवित्र नहीं बनते। जब प्राप्ति सामने हो, प्राप्ति कराने वाला स्वयं परमात्मा साथ हो, तो पवित्र ना रहे ये हो नहीं सकता। पतित किसको कहा जाता है? बाप समझाते हैं जो विकार में जाते हैं वो पतित हैं। मनुष्य समझते हैं विकार छोड़ना इम्पॉसिबल है। बोलो, देवी देवताएं तो संपूर्ण निर्विकारी थे ना, चित्र दिखाने चाहिए। यह निर्विकारी दुनिया थी ना, पवित्रता थी। भारत कितना साहूकार था, शिवालय था। तो मनुष्यों को ये फूंडना रहता है, विकार बिगर दुनिया कैसे बढ़ेगी। <clears throat> अरे गवर्नमेंट तंग हो गई है कि दुनिया बढ़े नहीं, फिर भी हर वर्ष कितने मनुष्य बढ़ते रहते हैं। कम होना तो बहुत मुश्किल है। यहाँ बेहद का बाप कहते हैं अगर तुम पवित्र बनेंगे तो हम तुमको स्वर्ग का मालिक बनाएंगे।
आमदनी बहुत भारी है, बच्चे जानते हैं बरोबर। माया जीत बनने से हम जगत जीत बनेंगे। रावण को जीत राम राज्य पाएंगे, वहाँ ये विकार नहीं हो सकते। सतयुग में ये विकार नहीं हो सकते। उन्हों को तुमने जीत लिया, यह बातें कोई मुश्किल समझते हैं। कहते हैं इसके बगैर दुनिया कैसे चलेगी। ऐसी ऐसी जो बातें करे तो समझना चाहिए ये आदि सनातन देवी देवता धर्म का नहीं है। जहाँ भी तुम भाषण करते हो बोलो भगवानों वाच्य। भगवान कहते हैं काम महाशत्रु है, उन पर जीत पहनने से तुम जगत जीत बनेंगे। समझानी बड़ी अच्छी है, परंतु फिर भी वह समझते नहीं या समझाने वालों में अक्ल नहीं है। बाबा तो समझते हैं, बच्चे रुपए में से पाँच आना भी मुश्किल सीखे हैं, या तो खुद पूरे योगी नहीं हैं तो ताकत नहीं मिलती। याद से ही ताकत मिलती है। जितनी बाबा को हाँ याद करेंगे आत्मा में शक्ति बढ़ेगी विकारों को छोड़ने की, पवित्र बनने की। तो इसलिए याद फर्स्ट है, याद में रहना बहुत ज़रूरी है। तो बाबा बता रहे हैं या तो फिर ताकत नहीं मिलती। बाबा सर्वशक्तिमान अथॉरिटी है ना। योग हो तो शक्ति भी मिले। योग तो बहुत बच्चों का बिल्कुल कम है, सच भी कोई लिखते नहीं। याद का चार्ट नोट करें सो भी मुश्किल है। टीचर्स ही चार्ट नहीं रखती तो स्टूडेंट कैसे रखेंगे? रखते हैं सब। रात को हम भी सोने से पहले सारा चार्ट देखते हैं, बाबा को सब कुछ देते हैं, फिर सोते हैं बाबा की गोद में। तो बहुत से हैं जो टीचर्स भी नहीं रखते तो स्टूडेंट कैसे रखेंगे? नंबरवार होते हैं। बहुत स्टूडेंट योग में बहुत तीखे हैं, टीचर से भी आगे चले जाते हैं। मुख्य बात है बाप को याद करना। योग अक्षर शास्त्र का है, मनुष्य सुनकर मूंझ जाते हैं, कहते हैं योग सिखाओ। अरे योग कोई सीखने का थोड़ी है। सुबह सवेरे सवेरे उठ आपे ही याद करना है। इसमें टीचर की क्या दरकार है जो बैठ सिखावे। इसलिए याद अक्षर ठीक है, योग सीखने की बात नहीं, ये आदत नहीं डालनी चाहिए। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो तो सतो प्रधान बन जाएंगे। अमृत वेले याद करना अच्छा है।
भक्ति भी सवेरे उठकर करते हैं, यह भी तो बाप को याद करता है। ब्रह्मा बाबा भी शिव बाबा को याद करता है। याद क्यों करते हैं? क्योंकि बाप से वर्षा मिलता है। बल भक्ति मार्ग में शिव को याद करते हैं, परंतु उनको ये मालूम नहीं है शिव से क्या मिलना है। यह सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो। अब बाप श्रीमत देते हैं, अपना कल्याण करने के लिए मुझे याद करो। याद से ही शक्ति आती है और शक्ति से विकर्म विनाश होंगे। ज्ञान से विकर्म विनाश नहीं होंगे। ज्ञान से पद मिलेगा, पति से पावन बनते हैं याद से। बहुत बच्चे इसमें फेल्योर हैं, बहुत अच्छे महारथी, पांच आना भी मुश्किल याद करते हैं। कोई तो एक पैसा भी याद नहीं करते। इसमें बड़ी मेहनत है। समझानी तो झट सीख जाते हैं, परंतु बेड़ा पार तब हो जब याद की यात्रा में रहे, तभी जन्म जन्मांतर के विकर्म विनाश हों, फिर पुण्य आत्मा बन जाएंगे। बाप को बुलाते हैं, आकर हमें पति से पावन बनाओ। पावन तो ढेर बनते हैं, परंतु ऊंच वर्षा वह पाएंगे जो याद से अच्छ, याद में अच्छी रीति रहेंगे। तुम्हारे से जो बांधेलियाँ हैं वो जास्ती याद करती हैं। याद से ही विकर्म विनाश हो सकते हैं। तो जब कोई कहे पवित्र रहना इम्पॉसिबल है, तो फिर उनसे बात भी नहीं करनी चाहिए। निर्विकारी भारत था तो सतो प्रधान था, परंतु साहूकारों की बुद्धि में ये ज्ञान बैठना ही मुश्किल है, क्योंकि याद में ही मेहनत है। तो बाप कहते हैं, गृहस्थ व्यवहार में रहते उनसे भी तोड़ निभाओ, घर परिवार को भी संभालो। वास्तव में कायदे बहुत कड़े हैं। इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय के कायदे बड़े कड़े हैं। तुम जन्म जन्मांतर तो पाप आत्माओं को दान देते, पाप आत्मा बनते रहे। अभी तुम पाप आत्मा को पैसा दे नहीं सकते, परंतु दादे का वर्षा है तो देना पड़ता है। इसलिए बाप कहते हैं, पहले सब लौकिक के काम उतार, फिर सरेंडर हो जाओ। ऐसा भी कोर्टों में कोई निकलता है, बड़ी भारी मंजिल है, फॉलो करना है। नष्टो मोहा होना कोई मासी का घर नहीं है, बड़ी मेहनत है।
विश्व का मालिक बनना प्राप्ति कितनी भारी है। कल्प कल्प जो विश्व का मालिक बने वही फिर बनते हैं। तो ड्रामा का राज भी थोड़ों की बुद्धि में ही बैठता है। साहूकार तो, हम्म, साहूकार तो मुश्किल उठ सकते हैं, गरीब तो झट कह देते हैं बाबा ये सब कुछ आपका, आपका ही है। फिर उन्हों की सर्विस भी करनी है। पावन बनने के लिए याद भी चाहिए, नहीं तो बहुत सजा खानी पड़ेगी। सजा खाई तो पद भ्रष्ट हो जाएगा। सजा खाते वह हैं, हाँ, कौन सजा खाते हैं? जो याद नहीं करते। ज्ञान कितना भी उठाएं उससे विकर्म विनाश नहीं होंगे। मोचरा खाकर फिर थोड़ा पद पाना वो कोई वर्षा थोड़ी है। बाप से तो पूरा वर्षा लेना है, इसलिए पूरा वर्षा लेने के लिए आज्ञाकारी बनना चाहिए। आज्ञाकारी भी पूरा बनना पड़ेगा क्योंकि पूरा वर्षा मिलना है, तो आज्ञाकारी बनना चाहिए। ऊंचे ते ऊंच बाप के महावाक्य सिर पर रखने चाहिए। जो बाबा कहे इमीडिएटली उसको मान करके करना चाहिए। कृष्ण की आत्मा भी इस समय वर्षा ले रही है। कौन है कृष्ण की आत्मा? ब्रह्मा बाबा। वो भी शिव बाबा से वर्षा ले रही हैं। इन लक्ष्मी नारायण के बहुत जन्मों के अंत में हम फिर से उन्हों को पढ़ाकर वर्षा देते हैं। तुम्हारे में भी प्रिंस प्रिंसेस बनने वाले होंगे ना। रॉयल घराने वालों की चलन बहुत धैर्यवत होगी, गुप्त नशा रहता है। बाबा कितना साधारण रहता है, जानते हैं बाकी थोड़ा समय है, मेरे को तो जाकर विश्व का महाराजा बनना है। यह भी पतित थे, यह तो बाबा का रथ है, तब यहाँ संदली पर बैठना पड़ता है, नहीं तो बाबा कहाँ बैठे। यह भी तुम्हारे जैसा स्टूडेंट है, ये कोई हमारा गुरु नहीं, भगवान नहीं, लेकिन इनके तन में भगवान आता है, इसलिए बाबा को ऊपर संदली पर बैठना पड़ता है। बाकी सभी आत्माएं हैं, शिव बाबा के बच्चे हैं, आत्मा रूप में सब भाई भाई हैं। कोई भी गुरु सिस्टम, गद्दी सिस्टम यहाँ पर नहीं है। बहनों को भी मुरली सुनानी पड़ती है, इसलिए सामने बैठती हैं, बाकी सब सभा में बैठते हैं, लेकिन हैं सब गॉड फादरली स्टूडेंट, शिव बाबा के विद्यार्थी, जो बाबा टीचर बन करके पढ़ाता है उसके हम सब विद्यार्थी हैं। तो बाबा पूछ रहे नहीं तो बाबा कहाँ बैठे? यह भी तुम्हारे जैसा स्टूडेंट है, पढ़ते हैं। बहुत बच्चे हैं बाप को पहचानते ही नहीं।
बाप के साथ धर्मराज भी हैं। बाप कहते मेरी आज्ञा नहीं मानी, मेरी इंसल्ट की तो धर्मराज बहुत सजाए देगा। डायरेक्ट हमारी अथवा हमारे बच्चों की तुम अवज्ञा करते हो। यहाँ भी बड़ों की नहीं मानते, बच्चों की भी बाप की भी अवज्ञा करते हो। बाप का एक ही सिक्की लदा बच्चा है ब्रह्मा बाबा। प्यार तो है ना। इनकी इंसल्ट करते हैं तो कितनी सजाएं खानी पड़ेंगी। थोड़ी आफतें आने दो, फिर देखो कितने भागते हैं। तुम सब भागे हो ना। इसने जादू आदि कुछ नहीं किया, जादूगर तो शिव बाबा है। <coughs> बहुत हैं जिनको यह भी ध्यान नहीं आता, इनमें शिव बाबा आते हैं। शिव बाबा के आगे हम कुछ उल्टा कर देंगे तो बाप कहेगा, क्या कहेगा शिव बाबा? ये नालायक बच्चा है। इसमें डबल है ना, इसलिए तार में लिखते हैं बाप दादा, शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा। परंतु इस पर भी बच्चे समझते नहीं हैं कि बाप दादा इकट्ठा कैसे हैं। बाप द्वारा, बाप दादा द्वारा वर्षा देते हैं। आपे ही बात छेड़नी चाहिए, समझाने के लिए किसी से भी ज्ञान की बातें छेड़नी चाहिए। तुम जानते हो बाप दादा कौन है? भल कोई पूछे कि तुम बाप दादा किसको कहते हो? बाप दादा एक का नाम हो ना सके, दो हो गए ना, शिव बाबा और ब्रह्मा बाबा, एक का नाम कैसे होगा? पर दोनों को मिलाकर के बाप दादा कहते हैं। जैसे मनुष्य ने शिव और शंकर है तो दो शब्द, दो नाम, पर दोनों को मिला दिया है, पर शिव अलग है और शंकर अलग हैं। तो बच्चों को युक्ति से समझाना चाहिए। जब तुम किसी को समझाओ तब उनकी बुद्धि में बैठे कि शिव बाबा दादा द्वारा वर्षा देते हैं। अब विनाश तो होना है, उनसे पहले राजयोग सिखा रहे हैं, आप भी सीखो। आधा कल्प जिस बाप को पुकारा है वो आया है नॉलेज देने, फिर भी कहते हैं फुर्सत नहीं है समझने की। तो कहेंगे आप देवी देवता धर्म के नहीं हो, आपकी तकदीर में स्वर्ग के सुख नहीं है। बाकी यहाँ कोई माथा आदि तो टेकना नहीं है। सन्यासियों के आगे चरणों में जरूर गिरेंगे, ये तो गुप्त है ना। आगे चलकर बहुत प्रभाव निकलेगा। उस समय भीड़ बहुत होगी। भीड़ भाड़ में कितना मनुष्य मर जाते हैं। प्राइम मिनिस्टर आदि का दर्शन करने कितनी भीड़ खड़ी हो जाती है। यहाँ बाप गुप्त बैठे हैं बच्चों के साथ। यहाँ देखेंगे किसको? इनके लिए तो जानते हो जौहरी था, शास्त्रों में भी है ब्रह्मा द्वारा मनुष्य सृष्टि रची कैसे। तो बाप कहते हैं मैं इनमें प्रवेश कर रचता हूँ, यह भी लिखा हुआ है, परंतु पत्थर बुद्धि समझते नहीं हैं। तो बाप आकर बच्चों को पतित से पावन बनाए ट्रांसफ़र करते हैं, बाकी कोई नई रचना थोड़ी रचते हैं। ये पतितों को पावन बनाने की युक्ति है। विराट रूप का चित्र जरूर होना चाहिए। चित्र बड़ा होगा तो समझाने में भी सहज होगा। पत्थर बुद्धि से पारस बुद्धि बनना कोई सहज बात थोड़ी है। कोई तो बिल्कुल ऐसे तवाई मिसल देखकर चले जाते हैं, इधर उधर ऐसे वैसे देखा, इसको बाबा कहते तवाई मिसल देख कर के चले जाते हैं। प्रजा बनने वाला होगा तो भी कुछ ना कुछ बुद्धि में बैठेगा। हम सो ब्राह्मण सो हम देवता, हम सो का अर्थ बाबा ने कितना अच्छा समझाया है। वह कहते हैं आत्मा सो परमात्मा। बस यहाँ तुम जानते हो हम आत्मा हैं ही। हम आत्मा पहले ब्राह्मण, फिर हम सो देवता, हम सो क्षत्रिय आदि आदि बनते हैं। हम कितने वर्णों वाले बनते हैं? पांच वर्णों वाले बनते हैं। चौरासी का चक्र लगाते हैं। बाकी जो बाद में आते हैं उनके लगभग कितने जन्म होंगे हिसाब निकाल सकते हैं। चित्र बहुत अच्छे बाबा की दिल पसंद बनने चाहिए। दो चार अच्छे बच्चे होने चाहिए जो चित्र बनाने में मदद करें। अभी तो बहुत बच्चे हैं, चित्र बनाते रहते हैं। हमारे रजौरी गार्डन में कस्तूरी लाल जी सब प्रदर्शनी के चित्र बनाते हैं। तो बाबा ने कहा <clears throat> जो चित्र बनाने में मदद करें ऐसे बच्चे होने चाहिए। बाबा खर्चा देने के लिए तैयार है, फिर हुंडी आपे ही बाबा भराएगा। बाबा कहते हैं मुख्य चित्र कैसा होना चाहिए चारू बहन? मुख्य चित्र ट्रांसलाइट के बनने चाहिए। मनुष्य देख करके खुश होंगे। सारी प्रदर्शनी ऐसी बननी चाहिए ट्रांसलाइट के। परंतु बच्चों को खड़ा करने के लिए बाबा को मेहनत करनी पड़ती है। बाकी बाप की याद मुख्य है। याद से ही तुम पतित से पावन सृष्टि के मालिक बन जाएंगे, और कोई उपाय नहीं है। चलते फिरते बाप को याद करो, चक्र को याद करना है। तुम्हारा स्वभाव बाबा की याद होगी, सृष्टि चक्र बुद्धि में रहेगा। और तीसरा तुम्हारा स्वभाव बड़ा रॉयल चाहिए। चलते चलते कोई को लोभ, कोई को मोह पकड़ लेता है।
कोई दिल पसंद चीज़ पर हिरे हुए हैं, नहीं मिलेगी तो कहेंगे बीमार हो जाएंगे। इस कारण आदत कोई भी रखनी नहीं चाहिए। खाओ पियो मौज करो, ये मना नहीं करता बाबा, लेकिन लोभ नहीं होना चाहिए, लालच नहीं होना चाहिए कि उस चीज़ के बिना हम रह ही नहीं सकते, हमारी तबीयत खराब हो जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार हैं, अपना कल्याण करने के लिए क्या कहा आज बाबा ने? अपना कल्याण करने के लिए बाप की आज्ञा माननी है। आज्ञाकारी बच्चा बनना है। बाप दादा की कभी भी अवज्ञा नहीं करनी है। कोई भी लोभ मोह की आदत नहीं रखनी है। सेकंड पॉइंट है, अपना स्वभाव बहुत रॉयल बनाना है। सवेरे सवेरे अमृत वेले उठ बाप को याद करने का अभ्यास करना है। सवेरे सवेरे अमृत वेले उठ बाप को याद करने का अभ्यास करना है। वरदान है, अपनी मूरत से बाप और शिक्षक की सूरत को प्रत्यक्ष करने वाले अनुभवी मूरत भाव। अपनी असली पोजीशन में ठहरना यही याद की यात्रा है। जो हूँ जिसका हूँ, मैं आत्मा हूँ परमात्मा की हूँ, तो जो हूँ जिसका हूँ उसमें स्थित रहो। इसी असली स्वरूप के निश्चय और अनेक बार के विजय की स्मृति से सदा नशे की स्थिति के सागर में लहराते रहेंगे। जब सुखदाता के बच्चे हो तो दुख की लहर आ कैसे सकती है? सर्वशक्तिमान के बच्चे शक्तिहीन हो कैसे सकते? इसी पोजीशन के अनुभवी अनुभवों में रहो तो आपकी मूरत से बाप व शिक्षक की सूरत स्वतः ही प्रत्यक्ष होगी। स्लोगन है, सत्यवादी वह हैं, सत्यवादी वह हैं जिसके चेहरे और चाल चलन में दिव्यता हो, उसे कहेंगे सत्यवादी। आज की तपस्या की पॉइंट है, आप क्षमा के सागर के बच्चे हो। शिव बाबा क्षमा का सागर, उसके हम बच्चे हैं। तो परवश आत्माओं को क्षमा कर दो। कोई भी आत्मा आपसे नाराज है, कुछ भी है, उसे दिल से क्षमा कर दो। अपनी शुभ वृत्ति से ऐसा वायुमंडल बनाओ जो कोई भी आपके सामने आए वह कुछ न कुछ स्नेह ले, सहयोग ले, तो क्षमा का अनुभव करे, हिम्मत का, उमंग, उत्साह का अनुभव करे।
ऐसे क्षमा कर दो। आपने उसको क्षमा कर दिया, इसका सहयोग मिले, हिम्मत मिले, उमंग जीवन में आए, उत्साह आए, वो ऐसा अनुभव करे। अच्छा, ओम शांति।